पहले निकाय चुनाव में बड़ी जीत और अब बीजेपी का फोकस लोकसभा चुनाव पर, और इसके लिए पूरे एक महीने तक बीजेपी महासंपर्क अभियान करेगी। पार्टी के नेता, सांसद, विधायक, मंत्री लोगों के घर घर तक जाएंगे, संवाद करेंगे और कहीं ना कहीं 2024 के लिए वोट अपील भी करेंगे। हमारे साथ सरकार में मंत्री नरेंद्र कश्यप जी है। नरेंद्र जी, निकाय चुनाव में तो बड़ी सफलता मिली, अब 2024 के लिए भी रणनीति आप लोगों ने अपनाई है, उम्मीद है कि मिशन 80 का लक्ष्य पूरा होगा?
बिल्कुल, जिस प्रकार से Uttar Pradesh की जनता ने निकाय के चुनाव में, जैसा मैंने पहले भी कहा था कि हम क्लीन स्वीप करने वाले हैं, प्रदेश की जनता ने भरपूर आशीर्वाद दिया, सभी निगम भारतीय जनता पार्टी जीती और उसके बाद हमारे भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने 2024 के चुनाव को लक्षित करते हुए अपनी तैयारी को युद्ध स्तर पे अभी से प्रारंभ कर दिया है। आपको जानकारी अवश्य मिली होगी कि 30 मई से लेकर 30 जून तक लगातार एक महीना भारतीय जनता पार्टी के सभी वरिष्ठ पदाधिकारी, कार्यकर्ता, सरकार के मंत्री, यानी सत्ता और संगठन से जुड़े सभी लोग एक महीने के लिए Uttar Pradesh की जनता जनार्दन के बीच विभिन्न विभिन्न आयोजनों को लेकर जाने वाले हैं। और इस 30 मई से ये समझिए कि आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव का शुभारंभ भी कह सकते हैं कि हम करने वाले हैं, चूंकि लक्ष्य 80 में से 80 जीतने का है, इसलिए हर पहलू पर हर व्यक्ति से, हर समाज से, हर संप्रदाय से समन्वय बनाकर Uttar Pradesh में लोकसभा के चुनाव के परिणाम अप्रत्याशित हों, उसके लिए तैयारी शुरू हो गई है।
ये अभी बयालीस तिरालीस डिग्री टेम्परेचर है, जब आप लोग जाएंगे तो चौवालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर होगा। और यहीं इसी Uttar Pradesh में कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि कुछ नेता एसी में बैठ के राजनीति करते हैं और आप लोग इतनी चिलचिलाती गर्मी में जाएंगे, सड़क पर वोट मांगेंगे।
लोकतंत्र है साहब, राजनीति है, राजनीति गर्मी सर्द बरसात से कोई कंसर्न नहीं है। हमें Uttar Pradesh की जनता ने सेवा का अवसर दिया है और मैं निश्चित कहना चाहता हूं कि पॉलिटिकल वर्कर का ना कोई मौसम होता है, ना कोई समय होता है। चौबीस twenty by twenty four by seven काम करना हमारे दायित्व में शामिल है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के लोग टेम्परेचर 42 हो, 43, 45 या 48, अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करते हुए राष्ट्र के प्रति समर्पित होकर अपने दायित्व को निभाने के लिए निकल लिए हैं। हाँ, एक बात जरूर है कि कुछ पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं जिनको एसी अच्छा लगता है, जिनको ऐशो आराम अच्छा लगता है, जिनको काम ना करना अच्छा लगता है, तो ये उनको मुबारक। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता हर मौसम में पूरी स्पीड के साथ अपने दायित्व को निभाता है। इस 30 मई से 30 जून का मौसम आप समझिए कि हमारे यूपी में, देश में सबसे गर्म रहने वाला ये माहौल होगा और सबसे गर्म माहौल में हम भारतीय जनता पार्टी के काम को बहुत गर्मी के साथ जनता तक लेके जाएंगे।
आप पिछड़ा मोर्चा के भी प्रदेश अध्यक्ष, इस पूरे एक महीने के अभियान में पिछड़ा मोर्चा भी सभाएं करेगी, सम्मेलन करेगी?
निश्चित ओबीसी मोर्चे की प्रदेश की बैठक हमने उनतीस मई को आहूत की है लखनऊ के प्रदेश कार्यालय में। हम आगामी एक महीने के पूरे अभियान की योजना बनाने वाले हैं। हमारा प्रयास होगा भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह जी, महामंत्री शंकर श्रीनिवास धर्मपाल जी का हम सबको मार्गदर्शन मिला था कार्यकर्ताओं को कि मोर्चे के माध्यम से भी हमें उत्तर प्रदेश की सभी लगभग 403 सीटों पर सम्मेलन करके पिछड़े वर्गों के बीच में भारतीय जनता पार्टी का विचार और सरकार की उपलब्धियों को लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए लेकर जाना है। तो ओबीसी मोर्चा भी उत्तर प्रदेश में अपने राजनीतिक गतिविधियों को तेजी के साथ धरातल पर लेकर जाने वाला है।
एक सवाल यह है कि कर्नाटक के चुनाव में हमने देखा बीजेपी ने बजरंग बली का बड़ा नाम लिया, बजरंग बली का हर नेता वहाँ नाम ले रहे थे और उस पर विवाद भी हुआ। अब लोकसभा चुनाव में भी क्या बीजेपी बजरंग बली के सहारे जा रही? सवाल इसलिए है कि आज बीजेपी नेता हैं अपर्णा यादव, वो अपनी आवाज़ में सुंदरकांड रिलीज कर रही हैं, बड़ा मंगल का दिन भी है।
कर्नाटक का चुनाव वहाँ की परंपराओं के अनुसार होता रहा है, कभी भाजपा कभी अदर पार्टी, लेकिन बजरंग बली चूँकि हम जिस विचार धर्म सनातन के प्रति हम हम लोग समर्पित हैं, आ, उसके निमित्त बजरंग बली जी का एक हमारे धार्मिक दृष्टि से एक प्रमुख स्थान है। उनका नाम लेना, गुणगान करना, उनके प्रति आस्था रखना, ये हम लोगों की आस्था का विषय है, चाहे अपर्णा जी हो या कोई और। लेकिन राजनीति को हम कभी भी धर्म के साथ जोड़कर नहीं देखते हैं। आपको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी ने विकास और काम पर देश के अंदर सफलता हासिल की है। आज भारत दुनिया के नक्शे पर यदि एक सामान्य स्थिति में पहुंच पाया है तो वो धर्म के आधार पर नहीं साहब, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो नौ वर्षों में विकास को लेकर, सुधार को लेकर, लोकतंत्र की मजबूती को लेकर, जो नए आर्थिक स्थिति को मजबूत करके जो निर्णय लिए, उसके आधार पर हमारा देश भी, प्रदेश में भी, प्रदेश भी आगे बढ़ा है। और बहुत सारे आज खुशी होती है तमाम भारतीयों को कि पापुआ जैसे देश के प्रधानमंत्री हमारे प्रधानमंत्री जी को सम्मान देने के नजरिए से उनका पैर छूकर अभिवादन करते हैं, सम्मान करते हैं। तो ये देश के प्रधानमंत्री का सम्मान नहीं, ये भारत की 140 करोड़ जनता का सम्मान है। आज विश्व पटल पर अगर हमारे प्रधानमंत्री को अनेकों देशों में सर्वोच्च नेता के सम्मान के रूप में देखा जा रहा है। तो निश्चित है कि देश में भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए की सरकार ने प्रदेश की जनता के मनोभाव को समझते हुए अपने दायित्व का निर्वहन करके राष्ट्र को आज स्थिति में लाके खड़ा कर दिया है कि पूरी दुनिया आज भारत का सम्मान कर रही है। ये सम्मान और बढ़े, इसलिए हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है।
आपने कहा कि हनुमान जी आस्था का केंद्र हैं और पूजा पाठ साधु संतों का सम्मान करते हैं आप लोग, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य उन्होंने कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर के हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं, ये संभव नहीं है, कुछ लोग भगवा चोले का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, इस तरह का बयान वो दे रहे हैं।
अब समाजवादी पार्टी के बारे में तो Uttar Pradesh की जनता ने अब जवाब दे दिया है कि जो पार्टी Uttar Pradesh में दम भरती थी 400 एमएलए की सीट लाने का, आज उस पार्टी का एक भी मेयर नहीं जीता है। मतलब साफ है कि जो समाजवादी पार्टी के नेताओं ने, चाहे उसमें स्वामी प्रसाद मौर्य जी हों या कोई और, उन्होंने जिन बयानों का प्रयोग करके हिंदू भावनाओं को अपमानित करने की कोशिश की थी, कभी वो रामायण पे सवाल उठाते हैं, कभी रामचरितमानस के पन्नों को फाड़ते हैं, कभी किसी साधु संत पे सवाल खड़ा करते हैं। तो मेरे ख्याल से देश हो या प्रदेश साहब, आप किसी धर्म को माने ना माने ये आपका मुद्दा हो सकता है, लेकिन किसी धर्म का आप अपमान करेंगे तो शायद जनता उसको बर्दाश्त नहीं करेगी। तो उसका जवाब समाजवादी पार्टी को लगातार मिल रहा है और स्वामी प्रसाद मौर्य जी भी जान गए हैं कि उनकी दाल इन बयानों से इस प्रदेश में गलने वाली नहीं है। प्रदेश की जनता खड़ी है सीधे होकर भारतीय जनता पार्टी के साथ, हर समय पे उनको जवाब दिया जाएगा। किसी स्थिति में भी हिंदू धर्म हो या कोई और, अपमान बर्दाश्त करने की स्थिति देश प्रदेश में नहीं होगी।
ये ओम प्रकाश राजभर बीच में चर्चा थी कि बीजेपी के साथ आएंगे, कल अब हमने उनसे बात की तो वो कह रहे हैं कि अगर mayawati, अखिलेश यादव, सोनिया गांधी, नीतीश कुमार एक मंच पर आ जाएं तो दो घंटे के भीतर उन्हें फोन करें तो वो उनके साथ चले जाएंगे।
<laughs> आ, मीडिया मटेरियल के रूप में आजकल बहुत सारी चीज़ें Uttar Pradesh में देखने के लिए मिलती हैं। बहुत सारे नेता हैं, डेमोक्रेसी है, वो रोज रोज अपनी बात जहाँ चाहें जैसे चाहे कह सकते हैं, लेकिन इतिहास कुछ और ही बताता है। इतिहास ने इस बात को सत्य साबित कर दिया है कि अब मोदी योगी बीजेपी एनडीए के खिलाफ कोई गठबंधन, कोई महागठबंधन, कोई फ्रंट अब देश में चलने वाला नहीं है जी। और चलने वाला इसलिए नहीं मैं कह रहा हूं कि उनका कोई विचार खराब होगा या उनकी सोच खराब होगी, चलने वाला इसलिए नहीं है कि एनडीए और भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाकर देश के लिए काम किया है, परिवार के लिए नहीं काम किया है जी, भ्रष्टाचार के लिए काम नहीं किया है। हमारी सरकार ने, हमारी पार्टी ने देश और प्रदेश की जनता के लिए काम किया है, उनके हित के लिए काम किया है, सबका साथ सबके विकास के सिद्धांत को धरातल पे उतारा है। इसलिए विपक्षी पार्टियों के पास कोई विकल्प अब बचता नहीं है। चूंकि
तो ओम प्रकाश राजभर को तो लाएंगे साथ में लोकसभा चुनाव से पहले।
अब श्री ओम प्रकाश राजभर जी अपनी पार्टी के नेता हैं, अध्यक्ष हैं, अब उनकी बात किस तरह से कहाँ पे चलती है मुझे जानकारी नहीं है। इतना जरूर है कि कोई पार्टी साथ आएगी या नहीं आएगी ये तो दावा मैं नहीं कर सकता, लेकिन एक दावा मैं ये कर सकता हूं कि Uttar Pradesh में लोकसभा के चुनाव में Uttar Pradesh की 25 करोड़ जनता भाजपा के साथ खड़ी होगी। और अब तो नई बात आपने देखी होगी कि अब वो समूह, वो समाज जो पहले कभी भारतीय जनता पार्टी के साथ भले ही वोट देने को तैयार ना होता हो, आज धार्मिक अल्पसंख्यक समाज भी धीरे-धीरे भारतीय जनता पार्टी को समझकर समर्थन करना शुरू कर दिया है।
अल्पसंख्यक समाज,
इसलिए हर समाज, हर धर्म भाजपा के साथ जब खड़ा हो गया है तो कौन पार्टी किसके साथ जाएगी, इस पे चिंता करने की आवश्यकता अब हमें नहीं है।
आखिरी सवाल है, आप खुद गाजियाबाद से आते हैं, बीजेपी के विधायक हैं साहिबाबाद से सुनील कुमार शर्मा, उन्होंने मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखी, लिखा कि बहुत जगहों पर गाजियाबाद में अवैध मजार बनाकर कब्जा किया जा रहा है, ऐसी समस्या है क्या?
ये बात ठीक है, श्री सुनील शर्मा जी हमारी पार्टी के वरिष्ठ विधायक हैं और उन्होंने चिट्ठी के बारे में आपने बताया, मुझे जानकारी में नहीं है कि किस कौन सी चिट्ठी और क्या उसमें मुद्दे उठे हैं, लेकिन इतनी बात ज़रूर है कि जब से योगी जी का नेतृत्व Uttar Pradesh की जनता को मिला है, अवैध कब्जों में कमी आई है, अवैध कब्जे हटे हैं। फिर भी यदि किसी मज़ार वगैरह का मुद्दा उन्होंने उठाया होगा तो शायद उनकी जानकारी में होगा। यदि अवैध कब्जा चाहे मज़ार के माध्यम से हो या किसी और माध्यम से हटना चाहिए तो वो तो हटेगा।
तो ये आपने सुना क्या कहना है सरकार में पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री नरेंद्र कश्यप का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि जैसे नगर निकाय चुनाव में बीजेपी ने जीत हासिल की, ठीक उसी तरीके से लोकसभा के चुनाव 2024 में जब होंगे तो बीजेपी अपने मिशन 80 के लक्ष्य को पूरा करेगी और जल्द ही Uttar Pradesh में जो ओबीसी मोर्चा है वो सभी 403 विधानसभाओं में जो जनसभाएं हैं, जो रैलियां हैं, जो सम्मेलन है वो भी करेगी। कैमरा जितेंद्र के साथ अनवर शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।